हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं दोस्तों आप सब अच्छे होंगे, ठीक होंगे दोस्तों। दोस्तों मेरा नाम फजलुल और आप सभी को हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोग के साथ हम बात करने वाले दोस्तों swift code के बारे में। दोस्तों swift code कब जरूरत पड़ता है और कहां से मिलता है दोस्तों, दोस्तों यही सब के बारे में आप लोग के साथ बात करेंगे। चलिए दोस्तों सबसे पहले जो बात करते हैं दोस्तों swift code कब जरूरत पड़ता है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों इसी के बारे में सबसे पहले बात करते हैं। तो दोस्तों swift code तब जरूरत पड़ता है जब आपका यूट्यूब चैनल जो है मोनिटाइज हो जाता है, आपका मोनिटाइज इनेबल हो जाता है। उसके बाद दोस्तों आपका यूट्यूब चैनल में टेन डॉलर अर्निंग हो जाता है। उसके बाद टेन डॉलर जो अर्निंग होता है उस अर्निंग को जो है जब गूगल एडसेंस में वो अर्निंग ऐड हो जाता है, उसके बाद दोस्तों एक आपके एड्रेस में एक गूगल एडसेंस पिन आएगा, पोस्ट ऑफिस द्वारा आपके एड्रेस तक पहुंचाया जाएगा एक गूगल एडसेंस पिन। दोस्तों ये गूगल एडसेंस पिन के बारे में एक वीडियो जो है हमने जो है अपलोड कर दिया है, उस वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा, या फिर अगर समझ में नहीं आएगा दोस्तों तो आप कमेंट करके कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ये पोस्ट ऑफिस द्वारा जब आ जाएगा आपके घर तो उसका जो पिन होता है उसको आप जब वेरीफाई कर दीजिएगा, उसके बाद दोस्तों पेमेंट मेथड जो है वहां डालने का ऑप्शन आ जाता है दोस्तों। तो दोस्तों पेमेंट मेथड में आप जब अपना बैंक अकाउंट, अपना बैंक का पूरा डिटेल्स जब फिल करते हैं, उसमें डालते हैं, तो दोस्तों एक swift code भी, बी आई सी कोड भी आपको डालना होगा। दोस्तों ये swift code आपका जो है पासबुक में नहीं मिलेगा, आपका जो बैंक द्वारा पासबुक दिया हुआ है उसमें नहीं रहता है दोस्तों। तो ये swift code वही रहता है दोस्तों जो आपका बैंक का जो है मेन ब्रांच जहाँ है वही रहता है। जैसे मान लीजिए आपका स्टेट बैंक का मतलब अकाउंट है, तो आप स्टेट बैंक का जो मेन ब्रांच है वही वही रहता है दोस्तों। दोस्तों हर जगह का नहीं मिलता है तो फिर भी रहता है, लेकिन दोस्तों ये मिलेगा कैसे, इसके बारे में बात करते हैं दोस्तों। ये तब मिलता है दोस्तों आप बैंक मतलब आप अकाउंट जहाँ खुलवाए हैं उस बैंक पर जाइएगा, उसके बाद आप वहां से मतलब मैनेजर से या फिर जो काम करते हैं वहां उन लोग से आप पूछिएगा, बात कीजिएगा, तो वही लोग बता देते हैं। या फिर कहीं कहीं ऐसा होता है नहीं बताते हैं, मतलब बताते क्या उन लोग को पता ही नहीं होता swift code होता क्या है दोस्तों। ऐसे में क्या करना चाहिए, आप मैनेजर से बात कीजिए, मैनेजर को आप अपना डिटेल्स बताइए, तो मैनेजर आपका बात समझ जाएगा। उसके बाद मैनेजर जो है पता कर लेंगे कि अपना मेन ब्रांच जहाँ है वहां से पता कर लेंगे दोस्तों। अगर पता हो जाता है तो ठीक है, अगर ऐसा, ऐसा होता है किसी के साथ दोस्तों कि बैंक जाते बैंक तो चले जाते हैं, फिर वहां पूछते हैं, उसके बाद दोस्तों मैनेजर लोग क्या करते हैं, वहां नहीं सुनते उनका, और वहां मैनेजर लोग बोलते हैं कि आप कहीं दूसरे जगह से पता कर लीजिए या फिर आपका वहां नहीं सुनता है। तो आप क्या कीजिएगा दोस्तों, ऐसे में दोस्तों आपका एक वेबसाइट होता है दोस्तों, उस वेबसाइट का जो है लिंक हमने जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप जाके इसमें मतलब अपना जो है swift code सर्च कर सकते हैं दोस्तों, फाइंड कर सकते हैं। तो दोस्तों स्क्रीन में ले जाके आप लोग को दिखाते हैं कि आप swift code को जो है कैसे फाइंड कर सकते हैं, अपना swift code कैसे निकाल सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो पर बने रहिए दोस्तों, swift code निकाल के आप लोग को दिखाते हैं। तो
उस लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जब क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार इंटरफेस खुल के आ जाएगा दोस्तों। दोस्तों उसके बाद देख सकते हैं यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ आपका जो कंट्री है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए हम जो है अपना कंट्री, चलिए दोस्तों हमने अपना कंट्री सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ आपका बैंक जो है कौन सा बैंक है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए हमने जो अपना बैंक सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद दोस्तों आपका जो एरिया है वो सिलेक्ट कर लीजिए, जो मतलब आप यहाँ पूरा देख सकते हैं आपका जो आमने सामने का जो इसमें नेम दिया हुआ रहेगा उस पर क्लिक कर दीजिएगा। दोस्तों देख सकते हैं मेरा इधर जो है सबसे नज़दीक में है रांची, तो चलिए हम जो है रांची सिलेक्ट कर लिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ जो है सबसे लास्ट इस पर क्लिक कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं जो है मेरा swift code यहाँ आ चुका है दोस्तों।
तो दोस्तों आप लोग देखें दोस्तों कि swift code कैसे पता करते हैं दोस्तों, किस प्रकार आप अपना जो है एरिया का जो ब्रांच है, मेन ब्रांच है, वहां का swift code आप पता कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा दोस्तों। और दोस्तों बता दूं इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है दोस्तों, अगर आप आप लोगों में से किसी को अगर गूगल एडसेंस पिन वेरीफाई करना पड़ता है दोस्तों, उसका भी वीडियो दिया हुआ है दोस्तों, या फिर आई बटन में आप जाके देख लीजिएगा दोस्तों, उसका भी वीडियो जो है हमने अपलोड कर दिया दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आप अगर बैंक का जो मतलब पूरा डिटेल्स फिल करना पड़ता है, इसमें आपको अगर परेशानी है तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो से अगर आप लोग को कुछ सीखने को मिला होगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इसी तरह इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोग के लिए लाते रहते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।